सब्सक्राइब करें आप आपका मेरे चैनल में स्वागत है हम आपकी प्रेंड चाहिए प्रेंड को ग्लूइंग बनाने के लिए हम बहुत सारे फेस्बैक लगापने क्रीम यूज करते हैं लेकिन पूरी स्कीन के लिए हमारे पास इतना टैम नहीं होता कि हम इतने फेस्बैक लगाएं तो हमें आज आपके लिए ऐसा ग्लॉइंग जूस लेके आई हूं जिसका प्रेंड यूज करेंगे तो आपकी पूरी स्कीन हो जाएगी और इसे बनाना बह जूस बनाने के लिए मैंने लिया है एक सेव छोटा इसलिए मैंने एक लिया है बढ़ाओ तो आप आधा भी ले सकते हैं एक टमाटर एक गाजर आदे से विकम चुकंदर हमें इस अची तरह दोकर छील कर काट लोंगी देखिए मैंने इस तरीके से काट लिया है चुकंदर टमाटर का जूस रोजबीने से आपके शकन पर ट्रौ आ जाता है से शेल में बीटामिन ए विटामिन सी और कौपर होता है जो ना सिर्फ केवल आपकी हेल्थ के लिए बलकि आपकी इसकी कली बहुत अच्छा होता है इसका रेगूर रीजिच करने से आपकी स्क्रिक्स कि अब हम इसे पीस लेंगे कि अब इसे पानी एड़ करेंगे कि अब हम इसे पीस लेंगे देखिए हमारा यह पिश चुका है यदि हमें ठीक लग रहा है तो इसमें पानी एड़ कर सकते हैं आप इसे चान कर भी पी सकते हैं अब चान कर पीएंगे तो इसमें एक गलासी बनेगा वैसे इसे पल्प के साथ पीना ज्यादा फाइदे मन दोता है तो हम इसे पल्प के साथ भी पीती हूं देखिए हम इसमें एड़ करेंगे हाफ नीबू नीबू भी इसकीन को निखारने का काम करता है हम मैं इसमें डालूंगी स्वाद के लिए काला नमक आप बिना नमक के भी पी सकते हैं देखिए हमने नमक डाल लिया इसमें हम इसे मिलाएंगे हम इसे ग्लास में निकालूंगी तो देखिए फ्रेंड्स हमारे जूस रेडी हो चुका है यह बन गया हमारा ग्लोइंग स्किन के लिए जूस प्रेंड्स हमने इस जूस को बनाने के लिए जितनी भी चीजों का यूस किया है वो काफी बैनिफिशिल है ना कि बल आपके स्किन के लिए बलकि आपकी हैल्थ के लिए भी यह इदि आप इसका रेगलर 15 देश तक यूस करते हैं तो आपकी स्किन ग्लोइंग हो जाएगी आपकी स्किन पर डार दपे पिमेंटेशन जो भी प्रॉब्लमें स्किन की सारी दूर होगी आप इसका यूस कभी भी कर सकते हैं आप व्रेक अश्के बाद भी इसको ले सकते हैं या लंच से गंडे पहले सकते हैं तो अगर आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए अब मुझे फॉलो कर सकते हैं यह मेरी इस्टेग्रम आईडी तो चलिए फैर्स में आप सब्सक्राइब नेक्स वीडियों बाइए कर दो कर दो